Hey guys, welcome to my YouTube channel. आज हम बात करने वाले Ben 10 universe के एक काफ़ी बड़े क्वेश्चन के बारे में कि Ben 10 की अब तक की जितनी भी सीरीज हमें देखने को मिली है उन सारी सीरीज में से ऐसे कोई भी मोमेंट हमें नहीं देखने को मिला कि बेन की ओमनिट्रिक्स या फिर अल्टीमेट्रिक्स कभी भी किसी ह्यूमन डीएनए को स्कैन करे, क्योंकि हमें पता है कि बेन की ओमनिट्रिक्स या फिर अल्टीमेट्रिक्स कोई न्यू एलियन डीएनए अगर उसके पास आता है तो उसे स्कैन कर लेती है और बेन उसमें ट्रांसफॉर्म हो सकता है। लेकिन कभी भी बेन की अल्टीमेट्रिक्स और ओमनिट्रिक्स ने ह्यूमन डीएनए को स्कैन नहीं किया। इसके पीछे का क्या रीजन है? क्या बेन की ओमनिट्रिक्स ह्यूमन डीएनए को स्कैन नहीं कर सकती या फिर एजमत कभी भी ओमनिट्रिक्स में एक ह्यूमन का डीएनए डालना ही नहीं चाहता था? तो इन सारे क्वेश्चन के आंसर आप लोग को इस वीडियो में मिल जाएंगे। बस इस वीडियो को एंड तक देखना। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलती रहे। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं आज की हमारी इस ऑसम वीडियो को। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि बेन टेनिसन, जिसको कि ओमनिट्रिक्स Ben 10 क्लासिक में मिली थी जब वो एक बच्चा था और उसने स्टार्टिंग में ही ओमनिट्रिक्स को यूज करना सीख लिया था और अपने एलियंस का यूज करके पूरी दुनिया को बचाने लगा था। लेकिन गाइज हमें काफी सारे एपिसोड में ऐसा देखने को मिला कि बेन की ओमनिट्रिक्स जो है किसी भी न्यू एलियन डीएनए को स्कैन कर लेती थी, जिसके बाद बेन जो है उन एलियंस में भी ट्रांसफॉर्म हो सकता था जो कि पहले से ओमनिट्रिक्स में नहीं थे और ओमनिट्रिक्स ने बाद में उनको स्कैन किया था। लेकिन गाइज कभी भी बेन की ओमनिट्रिक्स ने ह्यूमंस के आसपास होने के बाद भी कभी भी ह्यूमन डीएनए को स्कैन ही नहीं किया था। तो अगर इसके पीछे के रियल रीजन की बात करें तो आपको बता दूं कि ओमनिट्रिक्स में 1 मिलियन एलियन से भी ज्यादा एलियंस के डीएनए मौजूद है और इतने सारे एलियन डीएनए में ह्यूमन का डीएनए भी होगा। लेकिन कभी भी बेन ह्यूमन में ट्रांसफॉर्म नहीं हुआ। इसके पीछे का रीजन ये है कि बेन खुद ही एक ह्यूमन है, जिसकी वजह से वो कभी भी किसी और ह्यूमन डीएनए में ट्रांसफॉर्म नहीं हो सकता। कि ओमनिट्रिक्स में एक ऐसा फीचर है कि जब भी कोई ऐसी स्पीसीज जिसका डीएनए ओमनिट्रिक्स में मौजूद है वो ओमनिट्रिक्स को पहनेगा तो उस स्पीसीज का जो डीएनए वो पहले से लॉक हो जाएगा, क्योंकि जो उस स्पीसीज का यूजर होगा पहले से उस स्पीसीज का एक एलियन है, जिस वजह से वो डीएनए लॉक रहेगा। और यहाँ पे Ben 10 जो एक ह्यूमन है, जिस वजह से ह्यूमन का जो डीएनए ओमनिट्रिक्स में कभी भी अनलॉक नहीं होगा जब तक किसी और स्पीसीज का कोई बंदा ओमनिट्रिक्स को अपनी कलाई पे ना पहने। तो यहाँ पे ये रियल रीजन था जिसकी वजह से ओमनिट्रिक्स जो हमें कभी भी किसी ह्यूमन का डीएनए स्कैन करते हुए नहीं दिखाई गई। लेकिन अगर आपके माइंड में और भी ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो आप लोग नीचे कमेंट करके बता सकते हो, मैं नेक्स्ट वीडियो में उसे क्लियर कर दूंगा। तो आज की हमारी ये वाली वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलती रहें। तो चलिए मैं मिलूंगा आपसे हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग पहले अपलोड की गई सारी वीडियोस देख लेना, वो काफ़ी ज़्यादा औसम है, एक बार चेकआउट जरूर करना।